यार कितनी जल्दी सुबह हो जाती है। अब तो भाई साहब रात का टाइम समझ ही नहीं आता है कि कितनी जल्दी सुबह हो जाती है। भाई देखो यार, अभी लगता है कि भाई आधा घंटे पहले मैं सोया था एंड भाई साहब अभी सुबह ही होगी। तो चलो गाइस यार कोई दिक्कत नहीं है। सबसे पहले आप लोगों का स्वागत है हमारे ब्रांड न्यू वीडियो में। एंड JNK GAMER channel को आप इतना ज़्यादा सपोर्ट दिखा रहे हो तो हम लोग भी भाई रोज के रोज तगड़ी तगड़ी वीडियो ला के आप लोगों के सपोर्ट को और तो दोगुना कर रहे हैं। तो भाई साहब सबसे पहले आप लोगों को thank you कि मैंने बोला था कि भाई पाँच हज़ार लाइक करा दोगे तो भाई तगड़ी वाली वीडियो लाएंगे। तो आज की वीडियो उससे भी ज़्यादा तगड़ी है। पिछली बार मैं जेसीबी मिनी बनवाया था एंड भाई आप लोगों ने पाँच हज़ार से भी ज़्यादा छः हज़ार लाइक अभी फिलहाल हो चुके हैं। एंड गाइस यार ये रहा हमारा पार्किंग एरिया। वैसे shinchan किधर है भाई? shinchan दिखाई नहीं दे रहा है। चॉप तो इधर ही अपने घर के पास टहलते रहता है। अबे चॉप, shinchan किधर है, तूने देखा क्या?
अरे यार मेरे को नहीं पता, वो अपने सुबह सुबह दोस्तों के साथ घूमने फिरने जाता है।
अबे यार घूमने फिरने, भाई टाइम क्या हो रहा है घूमने का? ग्यारह बज रहा है, सुबह सुबह कौन जाता है भाई? तूने नाश्ता वास्ता कर लिया क्या वैसे?
अरे यार मेरे को तूने पिज्जा बर्गर खिलाने का बोला था, अभी तक वो तुमने दिया नहीं।
अबे यार ये तो पिज्जे बर्गर पे अटके रहता है, पता नहीं गाइस यार इनका क्या होगा। लेकिन गाइस यार आज बहुत सारे काम करने हैं एंड आप लोग सोच रहे होंगे कि भाई साहब ये सारी कार्स किधर चली गई, यहाँ पे इतनी सारी कार्स थी भाई, वो सारी कार्स किधर चलेगी। वैसे shinchan अभी तक आया नहीं है गाइस। भाई मैं आप लोगों को बता दूं कि ये सारी कार्स अभी गई है सर्विसिंग पे। जी हाँ गाइस यार आपको तो पता होगा हमारे पास जितनी भी सारी मिनी कार्स है वो अभी अभी गाइस यार सर्विसिंग पे गई है, क्योंकि उसके बैटरी खत्म हो गए थे। भाई shinchan जब भी घर पे रहता था तो वो सारी कार चलाता था।
अरे यार मेरी बुराई कर रहे हो क्या फ्रैंकी भैया?
अबे नहीं यार बुराई नहीं कर रहा हूँ भाई, तूने ही तो सारे जितने भी हमारे पास भाई छोटे छोटे कार है, mini car, RC car, Bolero, Bolero के बाद भाई Scorpio, Scorpio and Suzuki Swift, Landy jeep and भाई जितने भी है सारे के सारे तूने भाई सब बैटरी खत्म कर दी है ना चला के।
अरे यार तो आपने मेरे लिए ही तो खरीदा है ना।
अबे वो तो सही बात है, तेरे लिए लाया हूँ, बट यार तूने सारी की सारी खत्म कर दी है। गाइस यार स्विमिंग पूल का पानी भी हम लोगों ने ताज़ा ताज़ा भर दिया है अभी, एंड इसमें गर्म है, सॉरी सॉरी इसमें ठंडा है एंड गर्म वाला इसमें भरा है, जो कि पिछले बार वाला एपिसोड देख के जो जो आ रहे होंगे आपको पता है हम लोगों ने पूरा स्विमिंग पूल खाली कर दिया था। एंड भाई अभी पार्किंग एरिया भी पूरा खाली है, क्योंकि हम लोगों ने सिमियोन के शॉप पे दिया है सारे के बैटरी भाई साहब नए लगाने के लिए आपको, क्योंकि बता दूं कि वो रिचार्जेबल बैटरी नहीं है, मतलब कि चार्जेबल बैटरी नहीं है वो भाई ऐसी कार है ना कि भाई उसमें डायरेक्ट नई वाली बैटरी ही डलती है, तो भाई वो सब वो कर लेगा। एंड गाइस सर भाई जो कि भाई एक और चीज़ मैं आप लोगों को दिखा दूं, क्योंकि भाई सारी की सारी कार्स गई है बट यार जेसीबी रिपेयरिंग पे नहीं गई है, जेसीबी यहीं पे है। shinchan, अबे जेसीबी तूने वहां से हटाया तो नहीं है ना?
अरे हाँ हाँ। अरे कहाँ पे रखा था?
अबे यार मैंने रखा था बाथरूम के पास, क्योंकि भाई बेनी ने बोला था उसको अलग रखना, वरना कि भाई वो कभी भी फट वट सकती है, क्योंकि भाई इतनी बड़ी जेसीबी को छोटी बनवाया था हम लोगों ने। ये देखो गाइस यार, ये रही हमारी छोटी नहीं बड़ी सी जेसीबी। गाइस देख सकते हो आप लोग कितनी खतरनाक है। वैसे भाई साहब इसके नीचे क्या, अबे इसके नीचे टेलीफोन किसने रखा है?
अरे यार मैंने रखा था।
अबे क्यों रखा है टेलीफोन?
अरे यार वो तो मेरा खिलौने वाला टेलीफोन है।
अरे फिर भी भाई जेसीबी के साथ छेड़छाड़ मत कर, वरना ब्लास्ट व्लास्ट हो जाएगी। ये तो ऐसे ही मिनी जेसीबी है गाइस, देख सकते हो ये मेरे साइज से भी छोटी है। एंड भाई ये ऐसे भाई दो गिने दो गिने भाई साहब मेरे साइज की रहती है। ये देखो indian jcb है। अगर आप लोगों ने पिछली बार वाला एपिसोड देखा होगा तो गाइस यार हम लोगों ने ये वाला जेसीबी बनवाया था और भाई इसको छोटा करवाया था बेनी के शॉप पे। एंड बेनी ने बोला था कि भाई बेनी के गैराज से ले जा रहे हो तो इसको अच्छे से रखना या फटवट सकती है। तो भाई आज का काम ये है कि हम लोगों को पहले बाल दाढ़ी बनवाना है, उसके बाद कुछ नए कपड़े खरीदने हैं।
अरे यार मेरे कपड़े कब खरीदवा रहे हो?
अबे यार वो तो कर ही लेंगे, बट गाइस यार उससे स्पेशल वाला चीज भी आज करने वाले हैं।
अरे वो क्या करोगे?
अबे यार उससे पहले हम लोगों को भाई आज के आज हम लोगों को कुछ मिनी बनाना पड़ेगा ना, इतना लोग सपोर्ट दिखा रहे हैं तो।
अरे यार आज क्या सोचा है आपने?
अबे यार पिछली बार तो हम लोगों ने जेसीबी बना लिया एंड इस बार मैंने कुछ सोचा नहीं है। वैसे भाई तू सोचना।
अरे यार चलो चलो पहले अपने अपने काम कर लो, फिर आपको दिमाग में कुछ आ ही जाएगा।
अबे हाँ यार पहले अपना काम कर लेते हैं। एंड भाई चॉप को बोल देता हूँ, चॉप यार अगर सिमियोन कार की डिलीवरी देने आएगा तो भाई सारी कार्स मिनी कार रख लेना, गिन के रख लेना। और ठीक है कितनी कार है ये तो बता दो। अबे यार shinchan कितनी कार है?
अरे यार महिंद्रा की बोलेरो, महिंद्रा की स्कॉर्पियो एन, महिंद्रा की स्कॉर्पियो एस इलेवन।
अबे ये तो तीन ही हुई।
अरे सुजुकी स्विफ्ट।
अबे चार हुई, एक लैंडी जी पांच हो गई। एंड कौन सी थी एक?
अरे यार मेरे को भी ध्यान में नहीं आ रहा है।
अबे यार तेरे को ध्यान में नहीं आ रहा है। वैसे गाइस एक फॉर्च्यूनर भी थी, थी।
अरे हाँ हाँ ये छठवीं हो गई।
अबे सातवीं कार भी थी एक।
अरे वो तो महिंद्रा की थार थी।
हाँ गाइस यार मेरे को याद पड़ा, सात मिनी कार है। चॉप को बोल देता हूँ, चॉप यार गिन के सारी कार्स रख लेना। वैसे जेसीबी भाई अंदर है, जेसीबी के साथ छेड़छाड़ मत करना, हम लोग आ रहे हैं।
अरे ठीक है ठीक है, सात कार है ना।
अबे हाँ यार सात कार देख लेना अगर वो लेके आएगा तो। चलो गाइस यार वो लेके आएगा मेरे को पता है। फटाक से पहले चलते हैं, हम लोगों को भाई बाल दाढ़ी बनाना है, उसके बाद मेरे को कपड़े खरीदने हैं एंड उसके बाद भी कुछ नए काम करने हैं। तो भाई कार से चले या बाइक से?
अरे यार इसको भी मिनी बनाओगे क्या?
अबे नहीं यार सब चीज़ मिनी बना देंगे तो हम लोग भाई सब जाएंगे कैसे बाहर घूमने फिरने।
अरे हाँ यार ये भी सही बात है।
अबे तू पीछे क्यों बैठता है?
अरे आपकी ड्राइविंग थोड़ी बेकार है ना।
अब इतनी खतरनाक वाली ड्राइविंग करता हूँ फिर भी तेरे को मेरे पे शक है क्या?
अरे हाँ हाँ बहुत ज़्यादा।
अबे यार ओ तेरी ज्यादा ज्यादा shinchan ये क्या कर दिया मैंने?
अरे मैंने बोला था ना।
अबे यार भाई साहब ये ऑल्टो है ना।
अरे नहीं ये तो नैनो है।
अबे यार नैनो का हाल क्या कर दिया मैंने।
वैसे गाइस यार नैनो को भी हम लोग बना सकते हैं मिनी।
अरे यार ये तो काफ़ी अच्छी वाली बात है।
अबे हाँ यार नैनो को बनाए क्या?
अरे नहीं इस बार नहीं, कुछ और दिन।
अबे हाँ यार तो चलो भाई आज तो कुछ नया सोचेंगे भाई। कार तो काफ़ी सारी हो गई है, लेकिन आप लोग बताना कि नैनो को मिनी बनाना चाहिए, मिनी नैनो आप लोग बताओगे तो हम लोग भाई उस पर फोकस करेंगे, है है ना?
अरे पैसे ले लो पहले।
अबे हाँ हाँ रुक भाई रुक जा, चंपक से कुछ पैसे लेने थे। ये भाई यहाँ पे सिगरेट पी रहा है और मेरे पैसे दे नहीं रहा है। वैसे भाई देखो गर्लफ्रेंड के साथ घूमता फिरते रहता है और मेरे पैसे कब देगा? हेलो भाई तूने मेरे पाँच हज़ार रुपये रखे हैं ना, वो कब देगा? अबे भाई ये तो कुछ बोल के भाग रहा है वैसे। अरे भाई बता भी तो दे कब देगा। अरे पैसे वैसे नहीं है मेरे पास। अबे पैसे वैसे नहीं है साले, पैसे लेके गर्लफ्रेंड को घुमाता है, भाग यहाँ से जल्दी। अरे यार मेरे को जाने दो। अबे भाई साहब देख रहा है shinchan, इस बार इसको जा रहा हूँ, बट यार इस बार इसके टायर पंचर कर देता हूँ, ये बहुत तेज हो रहा है ना, इसकी गड्डी की टायर ही पंचर कर देता हूँ। पाँच हज़ार रुपये के लिए इसने भाई इतने दिनों से मेरे को भाई साहब अपने घर के आगे पीछे कर रखा है, मेरे ही पैसे मेरे को ही नहीं दे रहा है। चलो गाइस यार कोई नहीं, फटाक से चलते हैं पहले बार्बर शॉप पे। मेरे को भाई साहब अपने बाल और दाढ़ी बनवाने हैं।
अरे मेरे को भी।
अबे तेरे को कहाँ बनवाना है, तू भी क्या बकैती करते रहता है भाई। नैनो तो काफ़ी ज़्यादा दिख रही है मार्केट में।
अरे हाँ यार मेरे को भी।
गाइस यार चलो खेलते हैं पहले बार्बर शॉप पे। हम लोगों के पास सात नहीं आठ मिनी कार हो गई है, जेसीबी को लेके आठ हो गई है, है ना?
अरे हाँ हाँ यार आपको कुछ बड़ा करना चाहिए।
अबे बड़ा करना चाहिए।
अरे हाँ हाँ इस बार आपको कुछ बड़ा करना चाहिए।
अबे बड़ा हम लोग क्या कर सकते हैं shinchan?
अरे पहले बाल कटवा लो फिर सोचना।
अबे ठीक है यार आ गए हम लोग बार्बर शॉप पे। यहाँ पे भाई साहब कुछ बड़ा क्या करेंगे?
अरे यार सोचो तो पहले।
अबे सोचो इतनी सारी कार्स है, इसमें से कोई मिनी बना ले क्या यार? कोई अलग टाइप की दिख भी नहीं रही है। वैसे गाइस यार कुछ अलग दिख जाए जिसको हम लोग मिनी बना सकें, दिख ही नहीं रही है।
अरे यार छोड़ो, पहले जाके आप अपना काम कर लो।
अबे हाँ रुक जा, पहले काम कर लेता हूँ। भाई कैसे हो म-, मगन? अबे मगन है ना तू? अबे मगन जैसा दिख तो रहा है बट यार दिख नहीं यार, मैं मगन नहीं है, मैं भी क्या बोलते रहता हूँ। हेलो मैडम, तगड़ा वाला बाल काट दो।
आइए आइए, मैं आपका काफ़ी अच्छा बाल काट दूंगी।
अबे हाँ यार मेरे को तो बाल काटवाने ही है। चलो गाइस यार भाई फटाक से बैठते हैं और shinchan बताना ज़रा कैसा कर लूँ।
अरे पहले बियर्ड सेट करा लो।
अबे नहीं नहीं पहले हेयर स्टाइल देखते हैं गाइस यार ये कैसा लग रहा है? नहीं ये बढ़िया नहीं है भाई। भाई कौन सा रखूँ?
अरे पीछे से ये कैसा डिजाइन है इसका?
अबे पीछे का डिजाइन कुछ इस तरह का है, एफ लिखा है।
अरे नहीं अच्छा नहीं है।
अब अच्छा नहीं है। ये कैसा है?
अरे ये तो गजनी स्टाइल है।
अबे ये भी बढ़िया नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये, ये कैसा है?
अरे बेकार।
अबे ये भी बेकार भाई साहब कौन सा? अबे ये कैसा है?
अरे हाँ ये परफेक्ट है।
गाइस इसको करते हैं डन। shinchan को पसंद आ गया तो मेरे को भी गाइस यार काफ़ी पसंद आ गया। चलो भैया 28 डॉलर में हमारी बाल जो है बन चुकी है। अब बारी है बियर्ड की, है ना?
अरे हाँ हाँ दाढ़ी बना लो।
गाइस चलो गाइस चलते हैं। भाई ये कैसा लग रहा है? रुक जा भाई और भी देखते हैं। भाई ये कैसा लग रहा है?
अरे ऐसे तो चोमू जैसे दिख रहे हो।
अब चोमू लग रहा हूँ, ऐसा है क्या? भाई साहब यही रखते हैं, ये फ्रेंच कट काफ़ी बढ़िया लगता है मेरे पे तो। चलो गाइस यार बाल भी बनवा लिए, दाढ़ी भी बनवा लिए, लेकिन अभी तक मेरे को कुछ समझ नहीं आ रहा है कि मिनी क्या बनाए।
अरे यार मेरे को क्या पता।
गाइस सर आप लोग बता देना, वैसे आप लोग भाई काफ़ी ज़्यादा comment कर रहे हो जिससे भाई सारे लोगों को रिप्लाई देना पॉसिबल नहीं हो पा रहा है, फिर भी हम लोग ट्राई कर रहे हैं कि सारे कमेंट्स को पढ़ पाए, है ना।
अरे पहले कपड़े ले लो।
गाइस चलो पहले कपड़े लेते हैं, फिर भाई सोचेंगे कि हम लोगों को क्या मिनी बनाना है। एंड भाई साहब अगर रास्ते में कोई बढ़िया चीज़ दिख गई तो उसको चोरी कर लेंगे। एंड भाई वैन को बनाए क्या shinchan? ये देख वैन है।
अरे नहीं नहीं।
अबे यार वैन थोड़ी पुरानी लग रही है भाई, कुछ दिख जाए बड़ी सी।
अरे बस बनाओगे क्या?
ओ भाई साहब तूने तो भाई कितना बे भाई खतरनाक,
अरे क्या बोलना चाह रहे हो?
अबे तूने भाई बहुत खतरनाक वाला आइडिया दिया है वैसे मेरे को।
अरे अच्छा लगा ना।
अबे बहुत बढ़िया लगा वैसे भाई, बस कहीं पे दिख नहीं रही है।
अरे पहले कपड़े खरीद लो उसके बाद।
अबे रुक जा, पहले कपड़े गाइस यार चलते हैं कपड़े के शॉप पे। एंड shinchan ने मेरे को काफ़ी बढ़िया वाला आइडिया दिया। अब ये कौन सी कार जा रही थी? नहीं यार बस का आइडिया दिया है गाइस यार, तो बस हम लोग बनाएंगे, बट यार बस तो जल्दी मिलती नहीं है। पहले चलते हैं कपड़े वपड़े, भाई रास्ते में कहीं बस मिलेगी तो देख लेना shinchan. वैसे
अरे कहीं पे भी नहीं दिखाई दे रही है फ्रैंकी भैया।
अबे हाँ यार मेरे को भी कहीं पे बस वैसे दिखाई दे नहीं रही है यार, बस कहीं पे दिख जाती ना तो काफ़ी बढ़िया वाली बात हो जाती यार। गाइस यार बस तो कहीं पे दिखने का नाम ही नहीं ले रही है।
अरे ये देखो।
अब ये तो ट्रक है यार, बस कोई बढ़िया सी बस मिल जाती तो भाई काफ़ी अच्छा वाला बात हो जाता। भाई ये कौन सी कार है?
अरे मस्टंग जीटी है क्या?
अबे नहीं यार वैसी देखने में तो दिख रही है बट वो है नहीं। चल पहले कपड़े खरीद लेते हैं, आजा भाई कपड़े बढ़िया सा ले लेते हैं, उसके बाद सोचेंगे, है ना।
अरे हाँ कपड़े ले लो उसके बाद।
अबे हाँ यार चलो गाइस यार चलते हैं, बिग सेल लगी है। एंड भाई साहब कपड़े तो हैं, पहले इन मैडम से पूछते हैं नए नए सेल पे आए हैं क्या कोई कपड़े।
अरे आइए आइए, हमारे शॉप पे तो काफ़ी अच्छे अच्छे कपड़े आए हैं आपके लायक।
अबे ऐसी बात है क्या भाई साहब, कपड़े तो दिखाई दे रहे हैं, shinchan कोई मेरे लिए सिलेक्ट कर ले।
अरे आप ही पहन के देखो।
भाई साहब ये कैसा दिख रहा है?
अरे ये तो काफ़ी बेकार है, ओल्ड मॉडल।
अबे हाँ यार ये ओल्ड फैशन दिख रहा है वैसे भाई, कुछ नया नहीं मिल रहा है।
अरे ये क्या पैंट लोगे?
अबे नहीं यार ये पैंट है, मैंने तो भाई कुछ अलग ही चड्डी ले लूँ क्या?
अरे यार पागल वागल हो क्या?
अबे रुक जा, इस पे से कोई सिलेक्ट करता हूँ।
गाइस यार ये तो हमारे लिए, ये बनियान कैसी दिख रही है?
अरे ये ले लो ब्लैक वाली।
नहीं ये वाली अच्छी लग रही है, चलो इसको डन किया वैसे। एंड भाई कुछ कपड़े बढ़िया सा टॉप्स में देख लेता हूँ, रुक जा भाई इसमें से कोई बढ़िया सिलेक्ट कर ले। ये कैसी लग रही है?
अरे नहीं यार।
अबे यार तेरे को तो कोई समझ नहीं है भाई, तू चुप ही रह, मैं अपने से लेऊंगा। वैसे गाय चलो यार मैं खुद से ये वाली सिलेक्ट करूँ क्या भाई? ये भी, ये वाली बढ़िया लग रही है। चलो यार shinchan के कहने पे नहीं, और एक पैंट ले लेता हूँ इधर से। भाई पैंट मेरे लिए नहीं है क्या? अबे पैंट भी दिखा दो यार। शूज़ है नहीं, शूज़ नहीं ले, हाँ ये वाली पैंट और शूज़ काफ़ी बढ़िया लग रही है। चलो गाइस यार ये वाली पैंट और शूज़ मैंने सिलेक्ट कर लिया। चल shinchan.
अरे हो गया।
अबे हो गया यार, काफ़ी बढ़िया हो गया भाई साहब। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कितना खतरनाक वाला मैंने आउटफिट ले लिया है। वैसे भाई देख सकते हो भाई कितना खतरनाक लग रहा है।
अरे यहाँ पे बिग सेल लगी थी, ऑफर नहीं मिला क्या?
अबे ऑफर पे ही मिला है। चलो अब फटाक से चलते हैं।
अरे कहाँ पे?
अब बस वस तो खोजना है ना, तो भाई बस को भाई कहीं पे भी तो दिख जाए भाई। एयरपोर्ट के साइड में बस दिखती है वैसे।
अरे हाँ एयरपोर्ट के साइड में, चलो उधर चलते हैं।
अबे हाँ यार चल भाई, एयरपोर्ट के साइड में काफ़ी ज़्यादा बसेस वगैरह चलते रहती है, तो भाई साहब उधर जाके अगर हम लोग ट्राई करेंगे तो भाई साहब मिल सकता है।
अरे थोड़ा आराम से चला लो।
अबे भाई सामने कुछ दिखाई दे रहा है वैसे।
अरे वो बस नहीं है, ट्रक है।
अबे यार ट्रक है भाई, ट्रक है यार, बस चाहिए थी भाई, कहीं पे तो मिल जाए यार, कहीं पे भी मिल जाए। shinchan यार एयरपोर्ट के साइड आ गए बट कोई भी बस दिखाई नहीं दे रही है।
अरे दिखेगी कुछ देर इधर ही रुक जाओ।
अबे रुकना क्या है वैसे, वो देख भाई छोटी सी बस मेरे को दिख गई।
कहाँ पे फ्रैंकी भैया?
अबे वो देख भाई मेरे को एक दिख रही है वैसे। भाई साहब ये बड़ी बस नहीं है कोई, मेरे को लग्जरी दिख जाती। ये वाली छोटी सी कैसी लग रही है?
अरे वो तो ट्रैवलर है, अच्छी नहीं है वो।
अबे यार इधर तो कहीं बस दिखाई नहीं दे रही है। इधर काफ़ी बसेस वगैरह पहले चलते रहती थी बट यार अब भाई चलती नहीं है क्या? वैसे shinchan कोई और रास्ता है क्या बस लेने का?
अरे यार मैं तो भूल ही गया था, आप चलो बस स्टैंड।
अबे भाई इतनी देर से तू क्या सोच रहा था? काफ़ी पहले ही हम लोगों को बस स्टैंड ही चले जाना चाहिए था, वहाँ पे हम लोगों को भाई एक से एक भाई बढ़िया बढ़िया भाई बसेस वगैरह मिल जाती देखने को।
अरे लेकिन खरीदेंगे कैसे?
अब खरीदना थोड़ी है, चोरी करना है डायरेक्ट भाई, इतने पैसे थोड़ी है कि बस वगैरह हम लोग खरीद पाएंगे। चल भाई चलते हैं फटाक से बस स्टैंड। एंड गाइस यार वहाँ पे बढ़िया सी बस चोरी करेंगे, उसके बाद उसको मिनी बनाएंगे जो कि काफ़ी खतरनाक वाला चीज़ हो जाएगा। तो चलो भाई चलते हैं फटाफट से हम लोग भाई मिनी बस बनाने के लिए, बड़ी सी बस भाई खोजने के लिए। यार बस तो मिल जाएगी ना?
अरे हाँ यार इधर ही है ना कहीं।
अबे हाँ यार इधर ही है कहीं, यही वाला है ना भाई, यही है। हाँ मेज बैंक लिखा है, उसके बगल में ही पार्किंग एरिया है बस का, मतलब बस स्टैंड है। अरे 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 भाई ये क्या कर दिया मैंने?
अरे फ्रैंकी भैया ये क्या कर दिया आपने?
अबे मैंने कुछ नहीं किया भाई, ये बेहोश हो गया। चल यार भाई साहब ये बंदे डर रहे भाई, देख रहा है कितना भीड़ है इधर।
अरे क्यों है?
अबे ये बस स्टैंड है, उसके बगल में ही बड़ा सा एक भाई साहब क्रिकेट का स्टेडियम भी है।
अरे हाँ ये देखो यही है बस स्टैंड।
अबे हाँ यार यही है पार्किंग, शायद पीछे वो देखो मेज बैंक पार्किंग एरिया लिखा है ना, तो इसमें बस वगैरह भी पार्क होती है। तो चलो गाइस यार देखते हैं बस कहाँ पे है। ओ भाई साहब ये देख भाई ट्रैक्टर की ट्रॉली वगैरह, ट्रेलर वगैरह सारा कुछ है, और कार पार्किंग भी इधर ही है भाई।
अरे वो देखो सामने बस भी है।
अबे हाँ रुक जा रुक जा, मेरे को गाइस यार दिख रही है। पहले अपनी ये वाली कार सेफ जगह पे पार्क करते हैं, क्योंकि भाई साहब पार्क करेंगे उसके बाद भाई देखेंगे बस कहाँ पे। आजा भाई देखते हैं भाई कहाँ पे तगड़ी वाली बस है। गाइस यार ये सब बना है क्या?
अरे यार ये सब तो ट्रक है।
अबे हाँ यार ये सब तो ट्रक है भाई, ट्रक भी काफ़ी वीआईपी वीआईपी है यार।
अरे हाँ यार ट्रक करोगे?
ओ भाई ये देख भाई यहाँ से बस स्टार्ट होती है। भाई साहब देख भाई क्या खतरनाक खतरनाक वाली बस यहाँ पे लगी है, इनमें से कौन सी चलेगी?
अरे मेरे को नहीं पता फ्रैंकी भैया।
अबे देख भाई ये वाली चलेगी क्या, पीली वाली? वैसे गाइस यार ये पीली वाली ओल्ड मॉडल लग रही है, देख रहा है।
अरे हाँ ये देखो।
अबे ये वाली बस नेशनल एक्सप्रेस जो लिखी है ना वो वाली खतरनाक लग रही है। बस का एजेंट कहाँ पे है वैसे?
अरे मेरे को क्या पता।
अबे ले जाएंगे तो यही वाली बस जिस पे लिखा है लंदन 403 नंबर। भाई पुख्ता पूछते हैं वैसे ये वाली बस कितने की होगी। भाई साहब यहाँ पे तो ये रहा एजेंट, यही दिख रहा है। हाँ भाई टिकट वगैरह काटता है। हेलो भाई साहब आपसे मेरे को अर्जेंट काम था।
आइला क्या अर्जेंट काम था मेरे को बता दो।
अबे वो लंदन 403 वाली बस कितने में बिकती है? अरे
उसकी टिकट तो चार सौ तीन रुपया है।
अबे यार टिकट की बात नहीं कर रहा हूँ, उसको पूरी बस की टिकट की बात नहीं कर रहा हूँ, मतलब उसका पूरा बस का क्या प्राइस है?
अरे कहाँ से आ गए तुम? तुम बस खरीदने हैं, तुमको औकात है उतनी?
अबे भाई औकात की बात कर रहा है ये भाई, वैसे कितने की होगी?
आइला उस बस की प्राइस है एक करोड़ रुपए।
अबे भाई साहब गाइस यार वैसे तो ये भाई साहब वीआईपी बस लग रही है, मेरे को लग रहा था कि ये काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव होगी। भाई एक करोड़ रुपए की बस है, क्या करे?
अरे उसको बेहोश करो और भागो यहाँ से।
अबे हाँ यार पहले इसको बेहोश करते हैं। अबे ये तो भाग रहा है।
अरे पकड़ो पकड़ो।
अबे ये तो भाग रहा है भाई, इसको मैंने बेहोश कर दिया है। वैसे गाइस यार यहाँ पे काफ़ी सारे लोग हैं, तो एक बम गिरा देता हूँ जिससे भाई यहाँ पे दहशत मच जाएगी। ये लो भैया बम फोड़ दिया है वैसे, और सारे लोग भाग रहे हैं। चल आजा shinchan, ये वाली बस को चुरा के भागते हैं।
अरे जल्दी करो।
अबे जल्दी आप बैठ यार, क्या कर रहा है, जल्दी बैठ।
अरे आया आया, रुको रुको, चलो स्टार्ट करो।
चलो गाइस यार shinchan भी बैठ गया है। और ये वाली बस भाई देखो यार, इस वाले बस को अगर छोटा बना देगा ना भाई बेनी तो भाई मज़ा आ जाएगा भाई। इतनी बड़ी बस है एंड गाइस यार इतनी बड़ी बस को छोटा बनाना मामूली बात नहीं है यार, क्योंकि भाई उसने भाई जेसीबी को छोटा बना दिया था, तो भाई ये वाली बस भाई कौन सी चीज़ है।
अरे हाँ यार चलो बेनी के गैराज में।
अबे हाँ यार चलते हैं गाइस यार बेनी के गैराज में एंड उससे पूछते हैं कि ये वाली बस क्या वो छोटा बना सकता है या नहीं बना सकता, क्योंकि ये वाली बस गाइस यार काफ़ी बड़ी है उसने तो जेसीबी को छोटा कर दिया था। अगर आप लोग भाई 5000 लाइक इस वाले वीडियो पे कर दोगे तो और भी खतरनाक चीज़ को हम लोग छोटा बनाएंगे, मिनी बनाएंगे। गाइस यार मिनी बस आज आपके लिए हाजिर है। आप लोगों ने भाई 5000 से ज़्यादा लाइक कर दिया था, इसलिए मैंने सोचा तो तगड़ी वाली वीडियोस तो लानी बनती है, इसलिए भाई अपने 20 दोस्तों के साथ, 20 या उससे ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर कर दो, क्योंकि हम लोगों के जल्दी से जल्दी 4 लाख सब्सक्राइबर भी करने हैं, तो उसके लिए भी आप लोगों का सपोर्ट चाहिए। अभी हम लोग गाइस यार बेनी के गैराज जा रहे हैं एंड उससे बात करेंगे क्या बेनी इस वाले कार को छोटा बना सकता है या नहीं बना सकता। तो यार इधर ही है ना बेनी का गैराज।
अरे हाँ हाँ यही है यही है।
अबे हाँ यार बेनी का गैराज तो इधर ही है। हाँ ये रहा गाइस यार बेनी का गैराज। वैसे चलो भाई फटाक से अंदर चलते हैं एंड बेनी को बोल देते हैं कि भाई साहब इस वाले कार को काफ़ी छोटा बना दे बस को, क्योंकि ये वाली बस गाइस यार काफ़ी बड़ी है, तो इस वाले बस को छोटा बनाने के लिए उसको काफ़ी पापड़ बेलने पड़ेंगे।
अरे पापड़।
अबे वो पापड़ नहीं भाई, ये देखो बस तो अंदर आ गई, आजा।
अरे आ रहा हूँ।
अबे यार भाई इसका रास्ता कहाँ से ब्लॉक हो गया, उधर जाऊं कैसे? अबे हाँ यार जा सकता हूँ, नहीं जा पा रहा हूँ।
अरे फ्रैंकी भैया कुछ अलग आइडिया।
अबे आ गया।
अरे ठीक है ठीक है, आ गए तो आके बात करो।
अबे हाँ यार बेनी है यहाँ पे, इससे गाइस यार बात करनी पड़ेगी इस वाले बड़े से बस को छोटा बनाने के लिए। चलो भैया बेनी से बात करते हैं। हेलो बेनी भाई क्या हाल है, बढ़िया है ना?
अरे यार तुम्हारी जेसीबी का क्या हाल है ये बताओ।
अबे जेसीबी तो परफेक्ट चल रही है, जैसा तुमने बोला था ना जेसीबी को अलग रखने के लिए, तो मैंने उसको अलग रखा है। अब बताओ ये वाली बस को तुम मिनी बना सकते हो?
अरे यार इस बार तुम बस लाए हो वैसे।
अबे हाँ यार अपने सब्सक्राइबर और व्यूअर्स इतना सपोर्ट दिखा रहे हैं, तो मेरे को मिनी बस बनाने के लिए भाई साहब करना पड़ेगा ना इतना।
अरे यार वो तो ठीक है, लेकिन यार जेसीबी की तरह ये भी हो जाएगा तो।
अबे जेसीबी की तरह ये भी हवा में चलेगी क्या?
अरे यार।
अबे हाँ यार बता दे यार, ये तो भाई एक बार ट्राई करके तू देख ले भाई।
अरे फ्रैंकलिन यार तुम इतनी बड़ी वाली बस लेके आ गए हो यार, कभी जेसीबी लाते हो कभी बस लेके आते हो, पता नहीं क्या क्या लेके आते रहते हो भाई। काफ़ी बढ़िया है वैसे, मज़ा आ गया। अभी इस पे काम करूँगा मैं और ट्राई करूँगा कि इसको भाई छोटा बना सकूँ। ठीक है यार फ्रैंकलिन कोई दिक्कत नहीं है, मैं ट्राई करता हूँ तुम्हारी ये वाली बस को मिनी बस बनाने के लिए। फ़िलहाल तुम जा सकते हो घर पे, इसको डिलीवरी भी करा दूंगा, ठीक है, या मैं खुद आ जाऊंगा।
ठीक है बेनी भाई इसको कर देना यार, मैं जा रहा हूँ। गाइस यार इस बार मैंने बेनी को काफ़ी बड़ा वाला टास्क दिया है, पता नहीं ये कर पाएगा कि नहीं भाई। इतनी बड़ी बस को मैंने बनाने के लिए इसको दिया है और भाई ये कर पाएगा ना?
अरे हो जाएगा।
अबे घर कैसे जाएंगे, यहाँ पे तो कोई कार ही नजर नहीं आ रही है बेनी की।
अरे यार ये कैसे हो गया?
अबे यार घर जाने के लिए कोई कार भी तो चाहिए भाई, लिफ्ट लेना पड़ेगा। रुक जा भाई बाहर चलते हैं, आजा भाई लिफ्ट लेते हैं, लिफ्ट लेके घर जाएंगे। वैसे गाइस यार इस बार इसके घर पे, अबे ये कार आई है, रुक जा रुक जा रुक जा भाई रुक जा। हेलो भाई लिफ्ट दे दे। अरे भाई यहाँ पे तो कोई लिफ्ट देने के लिए रेडी ही नहीं है।
अरे ये देखो।
अबे क्या?
अरे उधर एक कार थी।
कार थी कहाँ पे?
अरे थोड़ा और आगे जाओगे तो।
अबे और आगे गाइस यार shinchan को कार दिखी है। चलो गाइस देखते हैं, पता नहीं shinchan को कहाँ पे कार दिखी है वैसे। आ, अबे ये वाली कार, अबे ये वाली कार थी, मैंने देखा नहीं वैसे।
अरे हाँ वही वही।
आजा भाई चलते हैं घर पे, भाई वो तो भिजवा देगा। पता नहीं गाइस यार मिनी बस बन पाएगी कि नहीं। हम लोगों ने भाई साहब मिनी कार तो बना दी है, इतनी सारी मिनी जेसीबी भी बनाया है। एंड अब बारी है गाइस यार बनाने। अबे इसका इंटीरियर देख क्या खतरनाक दिख रहा है वैसे गाइस यार, ये वाली कार तो खतरनाक है shinchan.
अरे हाँ ये देखो इतने सारे लोग इधर क्यों खड़े हैं?
अबे इनको बताता हूँ, तेरे को पता है अबे ये लोग भाई गरीब होने का नाटक करते हैं।
अरे क्या?
एंड इधर भाई तेरे को पता है रात में जुआ सुआ खेलते हैं भाई, बीड़ी सिगरेट पीते हैं। देख भाई कोई तो पी रहा होगा, अगर कोई पकड़ा गया ना पीते हुए तो उसको बहुत मार मारूंगा। वैसे भाई कोई दिख जाए वैसे पीते हुए, भाई यहाँ पे सब सो रहे हैं वैसे भाई कोई तो दिख जाए भाई, सारे लोग पी पी के सोते रहते हैं भाई। देख रहा है भाई ये लोग भाई इतनी कचड़ा फैला दिए हैं। एंड उसके साथ ये लोग दारू पी के सोए हैं shinchan. भाई दारू की बोतल भी दिख गई ना, इनको बहुत दौड़ा दौड़ा के मारूंगा।
अरे जाने भी दो इनको।
अबे जाने दे रहा हूँ वैसे भाई यार, पता नहीं यार, चलो कोई दिक्कत नहीं है वैसे भाई साहब। चल shinchan इधर से चलते हैं भाई, ये लोग पागल वागल है, मार भी देते हैं भाई साहब ईटा ऊटा चला के।
अरे क्या बात कर रहे हो?
अबे हाँ यार भाई चल यार, अभी जाना है उसके शॉप पे भी तो।
अरे किसके?
अबे यार सिमियोन के शॉप पे सारे कार्स को तो दिया भी है हम लोगों ने।
अरे ये तो मैं भूल ही गया था।
अबे हाँ यार तू भूल गया था क्या? मैं तो मेरे को याद भी था। अबे इसके शॉप तो क्लोज हो गई है।
अरे क्या बात कर रहे हो?
अबे यार क्लोज हो गई है, पता नहीं यार इसने डिलीवरी किया होगा कि नहीं। शॉप तो घर पे ही है, पता नहीं यार शॉप भाई सारे कार्स की डिलीवरी ले लिया होगा। वैसे भाई कार तो है नहीं, मैंने इसको दिया था भाई, ऑफिस भी क्लोज है। चल यार उसने घर पे दे दिया होगा, मेरे को पता है।
अरे हाँ हाँ डिलीवरी उसको मिल गई होगी, चॉप ने उठा लिया होगा सारे कार्स की डिलीवरी।
अबे हाँ यार चॉप भाई पूरा बढ़िया तरीके से सात कार थी ना हम लोगों की।
अरे हाँ हाँ सात कार थी।
अबे कौन कौन सी?
अरे Scorpio N, Scorpio S eleven और महिंद्रा की थार।
अबे तीन ही हुई।
अरे और कौन सी थी भूल गया।
अबे एक लैंडी जीप थी, अबे और कौन थी भाई, काफ़ी ज़्यादा कार थी तो मैं भूल जा रहा हूँ। चलो कोई बात नहीं गाइस यार, चलते हैं फटाक से घर पे। एंड आप लोगों को पहले सारा कार्स का कलेक्शन दिखाऊंगा। जेसीबी तो आप लोगों ने देख ही लिया, हम लोगों ने अंदर लगाई थी। एंड अभी भाई यार बस आ जाएगी तो काफ़ी बढ़िया वाली बात होगी। तो चलो गाइस यार फटाक से घर चलते हैं एंड भाई देखते हैं कब तक भाई डिलीवरी कर देता है और हमारी कार कब तक, मतलब कि मिनी बस कब तक घर आ जाती है।
A few moments later.
तो फाइनली गाइस यार आप लोगों की सारी की सारी प्यारी कार्स, मिनी कार्स आ गई है हमारे पार्किंग एरिया में सर्विसिंग होके। यहाँ पे देख सकते हो सबसे पहले फॉर्च्यूनर है, उसके बाद एस इलेवन है एंड स्कॉर्पियो नियो है। यहाँ पे देख सकते हो स्कॉर्पियो एन एंड यहाँ पे लैंडी जीप, उसके बाद बोलेरो, सुजुकी स्विफ्ट और एक महिंद्रा की थार भी है। मतलब कि सारी की सारी कार्स यहाँ पे आ गई है। और भाई मिनी कार का कलेक्शन हम लोगों ने यहाँ पे रखा है।
और ये पार्किंग एरिया अगर आप लोगों ने वो वाली वीडियो नहीं देखी तो देख लेना जब हम लोगों ने बनाया था।
Another big ass mess on my property?
ये देख सकते हो ट्वेंटी फोर आवर्स ये ओपन रहता है, हमारा ही पार्किंग एरिया है।
Chop, I gotta train this shit on the neighbor's yard.
तो चलो गाइस यार चॉप इसकी देखभाल करते रहता है। चॉप यार तू रात भर देखते रहता है ना?
अरे हाँ कलुआ, तूने मेरे को ये ड्यूटी दिया है तो ड्यूटी मेरा करना काम ही है।
अबे हाँ यार तेरे को ये ड्यूटी मिली है। shinchan और चॉप रात भर जाके गाइस यार पार्किंग एरिया की देखभाल करते हैं। एंड चलो मैं आप लोगों को भाई अपनी ट्रैक्टर भी दिखा देता हूँ। सिमियोन ने भाई साहब उसको भाई रिपेयर कर दिया सारे मिनी कार्स को। एंड भाई मैंने ट्रैक्टर इधर रखा है क्योंकि भाई आपको पता होगा बेनी ने बोला है इसको अलग रखने के लिए, क्योंकि ये कुछ अलग ही भाई साहब कार है। तो इसको भाई बोला है कि भाई उन सब कार से अलग रखना, वो ब्लास्ट वगैरह हो सकती है। तो ये रही हमारी कार, देख सकते हो कार नहीं है ये जेसीबी है, indian jcb, जो कि आपको देखना पड़ेगा यहाँ पे। अबे बेल बजने लगा,
अरे फ्रैंकी भैया लगता है कोई आ गया है।
अबे कोई आया नहीं है, हम लोगों ने जो बस बनाने के लिए दिया है ना वो बेनी लेके आ गया है। तो चलो गाइस यार फाइनली हमारी बस भी अभी लगता है आ गई है बन के। भाई बेनी ने बोला था कि भाई मैं खुद भी आ सकता हूँ, तो भाई मेरे को तो लगता है वही आया होगा, क्योंकि जेसीबी लेके वही आया था और उसने वार्निंग दिया था कि जेसीबी को कुछ बढ़िया तरीके से चलाना वरना वो फट सकती है। तो भाई जाके बात करनी पड़ेगी। अबे हम लोगों ने तो गाइस यार एक ही कार दी थी बनाने के लिए, यानी कि बस, ये दो दो बॉक्स क्यों लेके आया है?
अरे उससे ही बात करो।
अबे हाँ यार बात तो करना पड़ेगा। बेनी ने दो बॉक्स क्यों लाया है? हेलो बेनी भाई, ये दो बॉक्स तूने क्यों लाया है?
अरे फ्रैंकलिन, इतनी बड़ी बस थी, उसको मैंने दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है। अभी इसको ओपन करके जोड़ना पड़ेगा तुमको, तभी ये कनेक्ट होगी।
अबे क्या बात कर रहा है भाई, इसको कनेक्ट करने के लिए गाइस यार दो बस है तो आधा आधा पार्ट्स में दो बॉक्स में लेके आया है। ठीक है भाई, ये तो भाई हवा में तो नहीं चलेगी।
अरे हाँ हाँ, ये जेसीबी की तरह थोड़ी सी उटपटांग हरकत करेगी, हवा में उड़ के उड़ के चलेगी। इसको भी अच्छे से चलाना फ्रैंकलिन, वरना ब्लास्ट हो सकता है ये भी। चलो ठीक है, मैं जा रहा हूँ फ्रैंकलिन, तुम आराम से चलाना, कोई दिक्कत नहीं है। ये जेसीबी से थोड़ी सी ठीक बनाया है, जेसीबी थोड़ी बड़ी थी ना, इसलिए उसको भाई दिक्कत आने लगी। चलो मेरी कार तो तुमने वहाँ पे पार्क की है यार, बहुत सारे कार्स का कलेक्शन इसके पास हो गया है, मिनी कार्स का, आपका पता है ना। आप फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, हमारा यूट्यूब चैनल है मेरा, फ्रैंकलिन का, shinchan का, JNK GAMER, तो फटाक से सब्सक्राइब कर लो।
तो भाई shinchan अब बारी है इसको ओपन करने की।
अरे यार दो दो बॉक्स है।
अबे हाँ यार दोनों बॉक्स को खोल के आधे आधे पार्ट्स है तो उनको जोड़ना भी तो है।
अरे यार तू फटाफट से ओपन करके जोड़ो।
अबे हाँ यार फटाक से भाई साहब ओपन करते हैं अब बॉक्स को एंड देखते हैं गाइस यार मिनी बस कैसी है ये। मेरे को तो गाइस यार काफ़ी ज़्यादा एक्साइटमेंट हो रही है मिनी बस चलाने के लिए। तो फाइनली गाइस यार मिनी बस आ गई है भाई, देखो कितनी छोटी है, मेरे साइज की आ रही है, है ना।
अरे यार ये थोड़ी सी हवा में है।
अबे हाँ यार थोड़ी सी हवा में, अगर ये ज़मीन से होती तो मेरे से भी छोटी होती। गाइस यार आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते इतनी छोटी बस भी होती है। एंड सेम टू सेम वही वाली बस है हम लोगों ने जो बनवाने के लिए दिया था चोरी करके। एंड ये देख सकते हो नेशनल एक्सप्रेस लंदन 403 लिखा भी है। गाइस यार shinchan मज़ा आ गया।
अरे फैंकी भैया इसके ऊपर क्यों चढ़ रहे हो?
अबे यार देख रहा है कितनी छोटी सी बस है यार। भाई इसके सीट वगैरह आप लोग देखो यार, भाई साहब एकदम डिट्टो कॉपी बनाया है वही सारा का सारा। भाई मज़ा आ गया देख के। ये वाला मिनी बस आप लोगों को कैसा लगा आप comment में ज़रूर से ज़रूर बताना। मेरे को गाइस यार काफ़ी बढ़िया लगा है भाई साहब, मतलब यार क्या खतरनाक बनाया है ना।
अरे हाँ यार बहुत ही बढ़िया लगा मेरे को ये चीज़ देख के।
अबे हाँ यार ये चीज़ देख के काफ़ी बढ़िया लगा मेरे को। तो गाइस यार अब बार ये इसको अपने मोबाइल से कनेक्ट करके चलाने की, क्योंकि चलाना पड़ेगा ना ब्लूटूथ कनेक्ट करके। हट जा shinchan, कनेक्ट कर लिया मैंने।
अरे हाँ हाँ चलाओ, स्टार्ट करो।
अबे स्टार्ट हो गई है। ओ भाई साहब गाइस यार ये देख सकते हो कितनी प्यारे तरीके से चल रही है ये हमारी मिनी बस। और भाई साहब मिनी बस देखने में कितनी छोटी है, वैसे ये काफ़ी बड़ी और लंबी बस है। अगर आप लोगों ने पूरा वीडियो देखा होगा तो पता ही होगा। ये देखो सामने से एक कार आ रही है, कार के साइज के हिसाब से भाई उतनी है। वैसे भाई साहब ये ओरिजिनल में कार के हिसाब से चार गुनी बड़ी बस है। एंड इसको हम लोगों ने मिनी बनवाया है, सेम टू सेम वही बस है भाई जो हम लोग वहाँ से चुरा के लाए थे क्रिकेट स्टेडियम के बगल में से। एंड ये देख सकते हो क्या प्यारी बनाया है, मतलब बहुत ही खतरनाक वाला बस बन के रेडी हो चुका है। आप लोग comment में गाइस जब बताना कि आपको ये वाला बस कैसा लगा।
अरे फैंकी भैया ज़्यादा दूर मत ले जाओ।
अब ज़्यादा दूर नहीं ले जाऊंगा, इधर से मुड़ा लेता हूँ। गाइस यार आप लोग बताना। वैसे गाइस यार इस वाले वीडियो पे अगर तीन हज़ार लाइक कर दोगे ना तो और ख़तरनाक वीडियो लाएंगे।
अरे यार इसके बाद क्या बना डालोगे?
अबे यार अभी तूने सोचा भी नहीं होगा ऐसी ऐसी चीज़ बनाएंगे हम लोग।
अरे यार मेरे को भी बता दो यार बेनी भैया के पास अब क्या ले जाओगे?
गाइस यार ये वाला बस मैंने बनाया, आप लोग comment में बन, बता रहे हो तभी हम लोग भाई बना पा रहे हैं। काफ़ी सारे लोगों ने बस बोला था तो बस बना दिया हम लोगों ने। और भी comment करोगे तो और भी गाइस यार बनाएंगे।
अरे यार अब क्या बनाओगे?
अबे यार बनाएंगे बनाएंगे, तू टेंशन क्यों लेता है भाई। बहुत खतरनाक खतरनाक चीज़ भाई हम लोग बनाने वाले हैं। तो चलो भाई फटाक से हम लोग आ चुके हैं यहाँ पे, देख सकते हो अपने घर पे। shinchan एक दिक्कत हो गई, अबे इसको हम लोग पार्किंग एरिया में नहीं पार्क कर सकते।
अरे क्या हो गई? अरे ऐसा क्यों?
अबे ये घर के अंदर जाएगी कैसे, ये थोड़ी सी तो बड़ी है ना।
अरे हाँ ये तो गेट में ही नहीं जाएगी।
अबे वही तो, ये गेट के अंदर भी नहीं जाएगी गाइस यार, ये काफ़ी बड़ी हो जाती है, इससे छोटी बस नहीं बन पाती। इसलिए गाइस देखो ये गेट के अंदर नहीं जा रही है।
अरे तो कहाँ पे रखोगे उसको?
अबे इसको रखने के लिए मेरे दिमाग में एक बढ़िया सा आइडिया है।
अरे कौन सा?
अबे ये देख हमारा गैराज है ना, इसमें रखेंगे।
अरे हाँ हाँ अच्छी वाली बात है, इसी में रखो।
अबे हाँ यार गैराज में हमारी बस आ जाएगी, आराम से फिट आ जाएगी। वैसे गाइस यार अगर ये बड़ी वाली बस होती तो गैराज में भाई साहब ना वो निशान नहीं रहता। भाई इतनी बड़ी बस गैराज में कैसे आ जाती है, लेकिन ये मिनी बस है इसलिए आराम से गैराज में आ गई है। चलो भाई shinchan आ गई ना।
अरे कितना प्यारा लग रहा है ना।
अबे हाँ यार काफ़ी ज़्यादा प्यारा लग रहा है ये वाला बस। आप लोगों को गाइस कैसा लगा आप comment में बताना। लंदन 403 वाली बस है, 403 रुपये की टिकट लगती है इसकी, और कितनी प्यारी बस है भाई साहब, बहुत ज़्यादा मज़ा आ गया। इसी बात पे भाई अपने दोस्तों के साथ, 20 दोस्तों के साथ शेयर करना।
अरे नहीं नहीं पचास।
अबे ठीक है 50 दोस्तों के साथ शेयर करना। चैनल पे भाई फटाक से सब्सक्राइब करके 4 लाख के करीब ला दो।
अरे यार वन मिलियन हो जाएंगे आपके।
अबे हाँ यार 1 मिलियन आपके सपोर्ट से हो जाएंगे। और खतरनाक खतरनाक वाली वीडियो तो अबे लानी हम लोगों की बाकी है ना।
अरे हाँ हाँ बहुत सारा बाकी है।
अबे हाँ यार काफ़ी ज़्यादा बाकी है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो इतनी सारी कार्स का कलेक्शन हम लोगों ने बना दिया है। यहाँ पे है गाइस यार 7 कार, एक ट्रैक्टर 8 हो गई और एक मिनी बस 9 हो गई है। अगर आप लोग और बोलोगे तो हम लोग और बनाने की ट्राई करेंगे। comment बॉक्स में बता देना। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना। तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।